Hello दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों, पिछले लेक्चर में हम लोग ने एक बहुत ही हार्ट टचिंग स्टोरी पढ़ी, द कॉन्सर्ट। और आज हम लोग एक बढ़िया सा पोएम पढ़ने जा रहे हैं, a thing of beauty is a joy forever. इसके जो पोइट हैं वो JOHN KEATS है दोस्तों। बहुत ही कम उम्र में ये मर गए थे, गुजर गए थे, लेकिन इनका जो काम है वो दुनिया अभी भी सराहना करती है उस काम की। तो आज हम लोग ये पोएम पढ़ने जा रहे हैं। A thing of beauty is a joy forever. Its loveliness increases, it will never passes into nothingness. But still we keep a bower quiet for us and asleep. क्या लिखा है ये दोस्तों, इनकी जो लाइंस थी वो बहुत ही डिफ़िकल्ट होती थी समझने के लिए। तो पोइट यहाँ पे कहते हैं कि ब्यूटी जो भी होती है, ब्यूटी की जो भी चीज़ होती है, ब्यूटी मतलब पहले आपको बता दें सुंदरता नहीं है। ब्यूटी का मतलब होता है वो चीज़ें जो मुझे हैप्पीनेस दे, लोगों को हैप्पीनेस दे, उसका मतलब होता है ब्यूटी। तो नेचर की ब्यूटी के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। वो कहते हैं कि ब्यूटी जैसे जैसे बढ़ती है वैसे वैसे उसकी लवलीनेस इंक्रीज़ हो जाती है। और एक चीज़ जो भी होती है ब्यूटी, वो हमें ज़िंदगी भर खुशियाँ देती है। वो कभी भी नथिंगनेस में नहीं होती है। मतलब नथिंगनेस मतलब बिना काम में कभी भी ट्रांसफॉर्म नहीं होती है। और हम लोग हमेशा एक उसके बीच में रहते हैं, मतलब कि ट्रीज़ जो नेचर के एलिमेंट्स हैं, जैसे ट्रीज़ एग्जांपल हम लोग ले लेते हैं, तो वो ऐसा एक्ट करता है जैसे हम लोग एक किसी भी पेड़ के नीचे बैठे हों, जैसा पेड़ के नीचे बैठकर हमें छाया मिलती है और हम शांत रहते हैं वहाँ पर। तो नेचर भी वैसा है, हमें ऐसा फील कराता है कि जैसे हम उसके नीचे बैठे हों और सो रहे हों। Full of sweet dreams and health and quiet breathing. ऐसा लगता है कि अच्छे अच्छे सपने देख रहे हैं, अच्छी अच्छी ड्रीम्स देख रहे हैं और अच्छे हेल्थ के साथ। Therefore on every morrow are we wreathing a flowery band to bind us to the earth, spite of despondence of the inhuman dearth. मतलब कि यहाँ पे कहते हैं डिस्पेयर के बावजूद हम लोग यहाँ पे खुशी से रहते हैं और कोई भी अनहेल्दी और बेकार यहाँ पे नहीं है। Flowery band to bind us to the earth, मतलब ये जो नेचर है फ्लावरी बैंड, वो हमें बांध कर रखता है अर्थ पे। Spite of despondence of the inhuman dearth, dearth मतलब शॉर्टेज, भले ही लोगों की कमी हो लेकिन फिर भी हम यहाँ पे खुश रहते हैं नेचर में। Of noble natures the gloomy days of all our unhealthy and all our darkened ways made for our searching, yes in spite of all some shapes of beauty moves away the pall. मतलब कि of noble natures of the gloomy days, मतलब कि यहाँ पे कहते हैं कि नेचर जो है वो बहुत ही नोबल है दोस्तों, और जो डेज रहते हैं वो बहुत ही ग्लूमी रहते हैं। और इन सभी के कारण हमारी जो लाइफ में परेशानियाँ रहती हैं, जो सौरो रहते हैं, वो दूर चले जाते हैं दोस्तों।
Yes, in spite of all, some shape of beauty moves away the pall. मतलब कि पाल मतलब क्या होता है, वो चीज़ जो दोस्तों जो कफन आप लोग बोल सकते हैं पाल का मतलब, तो वही होती हैं चीज़ें कि पाल मतलब यहाँ पे कफन नहीं, यहाँ पे दुख बताया गया है पोएम में, तो वो दुख ब्यूटी से सुख में बदल जाते हैं। From our dark spirit such the sun, the moon, trees old and young sprouting a shady boon for simple sheep and such are daffodils with the green and world they live in and clear rills. मतलब कहते हैं कि हमारी डार्क स्पिरिट में, जैसे नेचर के कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, सन, मून, ट्रीज, और जो स्प्राइडिंग शेडो शेडी बून है, मतलब गिफ्ट्स जो है नेचर के, जैसे सिंपल शिप का एग्जाम्पल ले ले या डेफोडिल्स का एग्जाम्पल ले ले, तो वो दोस्तों एक अलग ही तरीके का जॉय देते हैं हम लोग को। Green world they live in, एक हरे भरे देश में उन लोग रहते हैं दुनिया में। एंड क्लियर रील्स, रील्स मतलब स्ट्रीम्स, अच्छे से वो रहते हैं clearly. That for themselves a cooling cover make, जो क्लियर रील्स होती हैं दोस्तों, जो स्ट्रीम्स होती हैं, वो एक कूलिंग कवर्ड बनाती हैं इनके लिए। Against the hot season the mid forest break, मतलब कि वो एक कूल शेल्टर बनाती है किसके लिए, हॉट समर के खिलाफ, जहाँ पे एनिमल्स रेस्ट कर सकें। Rich with a sprinkling of fair musk rose blooms and such too is the grandeur of dooms. मतलब यहाँ पे पोइट कहते हैं कि जो फॉरेस्ट के बीच में जो ब्यूटीफुल चीज़ें हैं वहाँ पे आराम से जो रोज़ है वो खिलखिला सके फॉरेस्ट के बीच में। क्यों? क्योंकि वो कूल शेल्टर प्रोवाइड करते हैं, प्रिजर्व करते हैं, उसे सुरक्षा प्रदान करते हैं। We have imagined for the mighty dead and all lovely tales that we have heard or read, an endless fountain of the immortal drink pouring unto us from the heaven's brink. मतलब कि पोइट यहाँ पे कहते हैं कि और जो नेचर है उसको देखकर ऐसा लगता है कि वो नेचर में बहुत सारे लीजेंड लोग की कहानियाँ हैं उसमें, जो वहाँ पे रहे हैं और एक हीरो की तरह उनकी डेथ हुई है दोस्तों। मतलब बहुत ही महान थे उन लोग जिन्होंने हमें इंस्पायर बहुत किया है। और ये एंडलेस सोर्स है दोस्तों, ये जो ब्यूटीफुल थिंग्स है ये इमोर्टल ड्रिंक का एंडलेस सोर्स है। एंडलेस फाउंटेन मतलब सोर्स, इमोर्टल ड्रिंक मतलब अमृत दोस्तों, अमृत का ये सोर्स है जहाँ से अनलिमिटेड अमृत आपके लिए निकलेगा, जो आपको हेवेंस के ब्रिंक मतलब जन्नत में पहुँचा देगा, आपको ऐसा फील दिला देगा वो।
Nor do we merely feel these essence for one short hour, nor even as the trees that whispers round a temple become soon dear as the temple self, so does the moon. मतलब हम लोग ये क्वालिटीज़ को धीरे थोड़े समय के लिए फील नहीं करते हैं। जैसे एक ट्री टेंपल के आजू बाजू टेंपल की ही तरह बन जाता है, वैसे ही मून भी होता है। Passion posy glories infinite haunt us till they become a cheering light unto our souls and bounding to us so fast that whether there to be shine or gloom o'ercast they always must be with us or we die. मतलब वो कहते हैं कि जो पैशनेट पोइट्री है वो इनफाइनाइट ग्लोरीज देती है नेचर की। नेचर की जो चीज़ें हैं वो अनलिमिटेड जॉय देते हैं हम लोग को, और कंटिन्यूअसली वो हमें इंस्पायर करते रहते हैं, चीयर करते रहते हैं। वो हमें इंस्पायरिंग, मतलब हमारे लिए वो इंस्पायरिंग और मोटिवेटिंग है, वो हमेशा हमारे लिए मोटिवेशन देते रहते हैं नेचर। और हमेशा यहाँ पे खुशियाँ रहेंगी हमारे, अगर नेचर हमारे साथ रहेगा तो हमारे लिए हमेशा खुशियाँ रहेंगी जब तक हम लोग मरेंगे नहीं। Whether there is a happiness or misery they will be with us until we die. चाहे परेशानियाँ हों चाहे खुशियाँ हों, लेकिन नेचर हमारे साथ हमेशा रहेगा जब तक हम लोग मरेंगे नहीं। तो दोस्तों ये पोएम समझना थोड़ा हार्ड है, तो आप लोग ट्राई करें कि बार बार वीडियो को देखें जिससे आप लोग को लाइन टू लाइन समझ में आ जाए। अगर आप लोग ऐसा नहीं करना चाहते तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं आपके डाउट को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो कहीं पे भी डाउट आया तो आप लोग लिख के भेजें। नेक्स्ट लेसन में मिलेंगे तो हम लोग लंचन पढ़ेंगे, एक ह्यूमरस स्टोरी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।